सूपर नोवाज और टेल ब्रेजल्स के बीच खेले गई वुमेंस टीट वंटी चलेंज के पहले मैच में जब सूपर नोवाज के कप्तान हर्मन ब्रेज को रन आउट हुई तो उनको अपने ही टीम के खिलाड़ी सोफी एकलशन के उपर गुसा आ गया और इसी गुसे में हर्मन प्रीट कोर ने आउट होने के बाद अपना बैट भी जमीन पर मारा देरेसल सूपर नोवाज की बल्ले बाजी का 19 ओमर कराने याई पूनम व्यादव के ओवर की आखरी गेन पर इंगलिश क्रिकेटर सोफी एकलशन ने तेर शोट खेला और गेंड बल्ले से लगते ही दोनों की लाड़ियों के बीच दो रन लेने की कोल हुई और ऐसे में हर्मन प्रीट कोर तो दूसरे रन लेने के लिए दूसरे एंट तक भी पहुँच गई लेकिन उनोंने दूसरी और देखा सोफी एकलशन ने तो उन्हें वापिस जाने के लिए कह दिया था और ऐसे में बल्ले बाजी एंट पर रिचा गोशनी हर्मन प्रीट कोर को रन आउट कर दिया और ऐसे में सैट बले बाजर्मन प्रीट कोर की यह 37 नो के पारी भी समाप्त हुई